तो आपने देखा कि बहुत आसानी से हम बिंदु रेखीय विधि के द्वारा एक्स, वाई या जो भी चर हमको दिए गए हैं उनको हम अपने ग्राफ में अंकित कर लेते हैं और एक अनुमान लगा लेते हैं कि दोनों चरों के बीच किस तरह का संबंध पाया गया है। अब अगर हम इनके गणितीय विधि की बात करें तो हमने देखा कि कार्ल पियर्सन स्पीयरमैन कोटि सहसंबंध और उसके बाद आ, संगामी विचरण और न्यूनतम वर्ग रीति, इन चारों विधियों के द्वारा हम गणितीय सहसंबंध कैलकुलेट करते हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण और जो, जो हम कह सकते हैं कि सबसे पॉपुलर जो मेथड है वो है कार्ल पियर्सन मेथड। तो आइए सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कार्ल पियर्सन मेथड की। कार्ल पियर्सन के द्वारा जब हम सहसंबंध गुणांक की कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ पर हम इसकी और कुछ विशेषताओं को देखें तो हम कह सकते हैं कि ये CORRELATION के कैलकुलेशन की सबसे अच्छी, ऐसा माना जाता है कि सर्वोत्तम रीति है, सबसे अच्छी रीति है। ये मतलब इससे जो वैल्यू हमको मिलती है वो काफ़ी हद तक सही रहती है, शुद्ध रहती है। दूसरा हम इसके बारे में कह सकते हैं कि वास्तव में एक गणितीय पद्धति है तो ये सर्वमान्य है क्योंकि गणितीय पद्धति एग्जैक्ट आंसर हम इसमें प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। साथ ही यहाँ पर जो सहसंबंध की दिशा और सहसंबंध की मात्रा के साथ साथ हम इसका संख्यात्मक अध्ययन भी करते हैं। जैसे बिंदु रेखीय प्रदर्शन में हमने देखा कि दिशा को देख रहे हैं, मात्रा को देख रहे हैं, लेकिन एक्चुअल वैल्यू क्या है वो हम नहीं देख पा रहे थे। तो जब हम कार्ल पियर्सन मेथड से CORRELATION कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हम संख्या को भी देख पाएंगे। तो और यहाँ पर एक चीज़ और है कि जब हम कार्ल पियर्सन मेथड से सहसंबंध की कैलकुलेशन करेंगे तो वो जो कैलकुलेशन है, क्योंकि हम समांतर माध्य के आधार पर करेंगे, प्रमाप विचलन यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन के आधार पर करेंगे, तो ये सारे मेथड्स ऐसे मेथड है जिनके आधार पर जब हम CORRELATION कैलकुलेट कर लेंगे तो हम ये कह सकते हैं कि हमने जो आर यानी कि CORRELATION कैलकुलेट किया है वो शुद्ध है, हमने जो आंसर प्राप्त किया है वो शुद्ध है, उसकी शुद्धता को हम कह सकते हैं कि प्रमाणिक रूप से वो शुद्ध है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि गणना विधि क्या होगी। जब हम Karl Pearson correlation method use करेंगे तो इसकी गणना विधि क्या होगी। ये दो भागों में बटी होगी। अभी तक हम जैसे कैलकुलेशन बहुत सारे कर रहे थे, सब में दो मेथड से, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, डायरेक्ट मेथड और शॉर्टकट मेथड यानी कि लघु विधि। अब यहाँ पे हमको ये समझना है कि हमको कब डायरेक्ट यानी कि प्रत्यक्ष विधि का प्रयोग करना है और कब हमको लघु रीति का प्रयोग करना है। तो एक बात बस हमको यहाँ पे ध्यान में रखनी है कि उस कंडीशन में हम डायरेक्ट मेथड या प्रत्यक्ष विधि का प्रयोग करेंगे जब हम समांतर माध्य कैलकुलेट करके देखें और हम देखते हैं कि समांतर माध्य जो है वो पूर्णांक में नहीं आ रहा है, पॉइंट्स में आ रहा है। तो उस कंडीशन में क्योंकि हमको डेविएशन की जरूरत पड़ती है यहाँ पे, अगर समांतर माध्य पॉइंट्स में आता है तो डेविएशन की कैलकुलेशन थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। तो उन सब मुसीबतों से बचने के लिए फिर हम शॉर्टकट मेथड का सहारा लेते हैं। यानी कि कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि अगर हमारा समांतर माध्य पूर्णांक में आता है तो हम डायरेक्ट मेथड यूज़ करेंगे, और अगर पूर्णांक में नहीं आता है समांतर माध्य तो हम शॉर्टकट मेथड अप्लाई कर लेंगे। तो जब हम प्रत्यक्ष रीति से समांतर माध्य की गणना करेंगे तो यहाँ पर हम तीन तरह के फॉर्मूलों का प्रयोग करेंगे। तीन तरह के फॉर्मूलों का प्रयोग हमको यहाँ पर करना है। तीनों तरह से किसी भी फॉर्मूले को अप्लाई करें आपका आंसर जो है वो लगभग समान ही आता है। आ, लेकिन फिर भी हमको प्रयास करना चाहिए कि किसी एक फॉर्मूले पर हम अपनी अच्छी पकड़ बना लें और उसी के अकॉर्डिंग हम प्रैक्टिस करें। आइए देखते हैं किन किन फॉर्मूले का प्रयोग हम यहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पर हम जो फर्स्ट फॉर्मूला यूज करेंगे वो होगा आर, क्योंकि CORRELATION को हम आर से रिप्रेजेंट करते हैं तो ये फॉर्मूला होगा हमारा R equal to summation d x into d y upon n into standard deviation of x and in standard deviation of y. दूसरा जो हमारा फॉर्मूला होगा वो होगा r equal to summation d x d y upon n under root summation d x square upon n into summation d y square upon n. तीसरा जो हम फॉर्मूला यहाँ यूज करेंगे वो होगा r equal to summation d x d y upon under root summation d x square into summation d y square. मुझे ऐसा लगता है कि जो थर्ड फॉर्मूला है वो सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाया जाता है और इजी है, आसानी से याद हो जाता है और कैलकुलेशन को आसान बनाता है। आप अपनी सुविधा के अनुसार जिस फॉर्मूले को चाहे उसको अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन प्रयास हमेशा ये रहना चाहिए कि किसी एक फॉर्मूले में हम अपनी, हम अपनी पकड़ बहुत अच्छी बना लें। तो ये तो थी प्रत्यक्ष मेथड की बात। जब हम प्रत्यक्ष विधि से कार्ल पियर्सन मेथड से CORRELATION कैलकुलेट करते हैं तो किस तरह से कैलकुलेशन की जाएगी, आइए कुछ उदाहरणों के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। कार्ल पियर्सन CORRELATION मेथड से जब हम प्रत्यक्ष रीति से CORRELATION की कैलकुलेशन करते हैं तो कुछ स्टेप्स जो होते हैं, कौन-कौन से स्टेप होंगे आइए देखते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले x और y या जो भी हमको वेरिएबल्स दिए गए हैं उनको हम तालिकाबद्ध कर लेंगे। अलग-अलग कॉलम में हम x और y को इस तरह से हम लिख लेंगे। यहाँ पर हमको टोटल सेवन कॉलम वाला एक टेबल बना लेना है, जिसमें फर्स्ट जो थ्री कॉलम होंगे वो x वेरिएबल के और उसके बाद वाले जो थ्री कॉलम होंगे वो y वेरिएबल के या फिर जो भी आपका वेरिएबल है, दोनों अलग-अलग वेरिएबल के थ्री थ्री कॉलम होंगे। और लास्ट जो कॉलम होगा वो इन जो वेरिएबल्स हैं इनका जो हम विचलन निकालेंगे उनके गुणनफल के लिए होगा। तो इस तरह का जब हम टेबल का निर्माण कर लेंगे तो सबसे पहले वाले कॉलम में हम x और फिर फोर्थ कॉलम में y के जो वैल्यू होगी, उनका जो मान होगा वेरिएबल्स का, वो हम लिखेंगे।
सेकेंड स्टेप में हम इनका डेविएशन निकालेंगे। तो डेविएशन क्योंकि हम यहाँ पर प्रत्यक्ष विधि का प्रयोग कर रहे हैं तो यहाँ पर जो डेविएशन होगा वो समांतर माध्य के आधार पर होगा। तो क्योंकि हमने x और y variable को यहाँ पर लिख लिया है तो उसके आधार पर सबसे पहले हम समांतर माध्य यानी कि मीन कैलकुलेट कर लेंगे और जो हमारा मीन आएगा उस मीन के आधार पर हम इन x और y की वैल्यूज को माइनस करते जाएँगे और हम यहाँ पर मीन के आधार पर डेविएशन की कैलकुलेशन कर लेंगे। थर्ड स्टेप में ये जो हम डेविएशन कैलकुलेट किए हैं उसका स्क्वायर क्योंकि हमको फॉर्मूले में जरूरत पड़ेगी, तो हम जैसे dx आपने देखा कि x series का जो डेविएशन है वहाँ पे हम dx लिखे हैं और y series का जो डेविएशन है वो dy है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इसका जो विचलन है वो कैलकुलेट करने के बाद इसका स्क्वायर कैलकुलेट कर लेंगे, यानी कि dx square और dy square हम कैलकुलेट करेंगे। और सबसे लास्ट में क्योंकि हमने dx भी फाइंड आउट कर लिया है और dy भी फाइंड आउट कर लिया है, तो लास्ट के कॉलम में हम फिर dx into D Y, मतलब dx को dy से मल्टीप्लाई करके विचलनों का गुणनफल ज्ञात कर लेंगे। इस पूरे जितने भी कॉलम हैं, अब क्योंकि फॉर्मूले में हमको इनके टोटल की जरूरत पड़ेगी तो हम सभी का टोटल कर लेंगे। हालाँकि हमको d x, d x square, d x d y जब मल्टीप्लिकेशन होता है तो उसके टोटल की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हम सभी का जो है वो टोटल यानी कि समेशन निकालेंगे। समेशन डी एक्स क्या है, समेशन डी वाई क्या है, समेशन डी एक्स स्क्वायर क्या है, समेशन डी वाई स्क्वायर क्या है और d x into d y जो है उसका टोटल क्या है। तो इस तरह से इस पूरी प्रक्रिया के बाद फिर हम फॉर्मूले अप्लाई करेंगे। आइए देखते हैं कि किस तरह से टेबल के आधार पर और फॉर्मूले का यूज करके हम कार्ल पियर्सन CORRELATION मेथड से इस तरह के प्रश्नों को हल करते हैं।
कार्ल पियर्सन के सहसंबंध गुणांक को जब हम प्रत्यक्ष रीति से कैलकुलेट करते हैं तो उसके लिए हमको प्रश्न में यहाँ जो टेबल दिया गया है उसे हम व्यवस्थित कर लेंगे और सबसे पहले टेबल में कितने कॉलम बनाने हैं हमको, इसको जानने के लिए हम फॉर्मूले पर एक नजर डालेंगे। जब भी हम टेबल बनाने की बात करते हैं तो सबसे पहले हम फॉर्मूला लिख लें ताकि हमको ये समझ में आ जाए कि कितने कॉलम और कौन-कौन से कॉलम की हमको जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक के लिए हमारा फॉर्मूला है R equal to summation d x d y upon under root summation d x square into summation d y square. अब हम यहाँ पे क्योंकि फॉर्मूले में देख रहे हैं हमको डी एक्स की जरूरत पड़ेगी, डी वाई की जरूरत पड़ेगी, डी एक्स स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी और डी वाई स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी।
तो यहाँ पर सबसे पहले हम x और y दोनों ही श्रेणी के लिए अलग अलग कॉलम बना लेंगे, लेकिन टेबल एक ही रहेगा। हम सबसे पहले x श्रेणी के साइड में हम तीन कॉलम बनाएँगे, उसके बाद हम y श्रेणी के लिए उसके आगे तीन कॉलम बनाएँगे और अगला जो कॉलम बनाएँगे वो x और y पद मूल्य के विचलनों के गुणनफल के लिए, यानी dx into D के लिए बनाया जाएगा। तो इस तरह से इस पूरे टेबल में हम सात कॉलम बना लेंगे। सबसे पहले कॉलम में जो कि पहला जो तीन कॉलम है वो x श्रेणी के लिए है और अगला जो तीन कॉलम है वो y श्रेणी के लिए है। तो पहले तीन कॉलम में हम सबसे पहले पद मूल्य x को अंकित करेंगे जो कि प्रश्न में दिया गया है। 18, 27, 30, 28, 25, 23, 30, 22, 24 और 23। समेशन x अगर हम यहाँ पर निकालते हैं, क्योंकि हमको समांतर माध्य की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो हमारा समेशन x जो है वो 250 हमको ज्ञात होता है। अब क्योंकि हमने फॉर्मूले में देखा कि हमको dx की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो dx जैसे कि हमने पहले भी निकाला था, जब हम dx निकालेंगे तो हमको वहाँ पर समांतर माध्य से विचलन चाहिए, तो सबसे पहले हम समांतर माध्य निकाल लेंगे। समांतर माध्य निकालने के लिए क्योंकि हमने समेशन x यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया है और पदों की संख्या मतलब n अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर 10 आएगा, n equal to ten हमको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे x bar equal to summation x upon n, यानी कि x bar equal to two fifty upon ten is equal to twenty five। तो हमने यहाँ पर x bar 25 find out कर लिया है। अब इस 25 यानी समांतर माध्य से हम विचलन ज्ञात कर लेंगे। तो सबसे पहले dx निकालने के लिए हम 18 माइनस ट्वेंटी करेंगे तो हमें माइनस सेवन मिलेगा। फिर 27 minus twenty five two, thirty minus twenty five five, twenty eight minus twenty five three और इस तरह से जब हम आ, समांतर माध्य से विचलन ज्ञात करते जाएँगे तो हमें zero minus two five minus three minus one और माइनस टू ये ज्ञात हो जाएगा। अब क्योंकि फॉर्मूले में हमको विचलनों का वर्ग भी चाहिए यानी कि dx square भी चाहिए, तो हम फटाफट इसको dx square कर सकते हैं। Seven into seven forty nine, two into two four, five into five twenty five, इस तरह से हम इसको वर्ग करते जाएँगे तो ये हमें nine zero four twenty five nine one four विचलनों का वर्ग प्राप्त हो जाएगा। अब क्योंकि फॉर्मूले में रखने के लिए हमको समेशन चाहिए, इसका टोटल चाहिए, तो हम इसका टोटल कर लेंगे जो कि summation d x square equal to one hundred and thirty हमको मिल जाएगा।
तो ये जो था हमने तीनों कॉलम में x श्रेणी का जो विचलन का वर्ग था वो हमने प्राप्त कर लिया। अब हम सेम ऐसे ही कैलकुलेशन से y का जो विचलन वर्ग है उसको उसको भी प्राप्त कर लेंगे। तो हम y के लिए जो पद मूल्य है वो हम देखते हैं। सबसे पहले है 13, 22, 23, 24, 20, 16, 19, 21, 24 और 28। अब क्योंकि हमको समांतर माध्य की भी जरूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पर तुरंत इसी समय इसमें हम यहाँ पे समेशन y भी कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा summation y equal to two hundred ten। अब क्योंकि हमको समांतर माध्य चाहिए विचलन ज्ञात करने के लिए, तो यहाँ पर हम समांतर माध्य ज्ञात कर लेंगे। समांतर y के लिए जब हम समांतर माध्य यानी मीन की कैलकुलेशन करेंगे तो हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे y bar equal to summation y upon n। हम यहाँ पर देख रहे हैं कि समेशन y जो है वो 210 है और n हमने देखा था कि 10 है, 10 स्टेप है यहाँ पर। तो ये हमारा जो समांतर माध्य है y series के लिए वो 21 हमको ज्ञात हो जाएगा। अब हम इस 21 समांतर माध्य के आधार पर विचलन ज्ञात करेंगे बहुत आसानी से। 13 minus twenty one minus eight, twenty two minus twenty one one, twenty three minus twenty one two, twenty four minus twenty one three। इस तरह से जब हम y के पद मूल्य को समांतर माध्य से माइनस करके विचलन ज्ञात करते जाएंगे तो हमें minus one, minus five, minus two, zero, plus three, plus seven, ये सभी समांतर माध्य से विचलन ज्ञात होते जाएंगे। अब क्योंकि फॉर्मूले में हमको डी स्क्वायर भी चाहिए तो हम हमने डी वाई फाइंड आउट कर लिया है, तो डी वाई स्क्वायर हम यहाँ पे आसानी से निकालेंगे। Minus eight into minus eight sixty four, one into one one, two into two four, three into three nine, और इसी तरह जब हम इसका वर्ग निकालते जाएंगे तो हमें मिल जाएगा one twenty five four zero nine forty nine. अब क्योंकि ये तीन जो कॉलम बनाए हमने वाई श्रेणी के लिए पूरा कंप्लीट हो गया है हमारा। अब हम लास्ट जो है x और y पद मूल्य के विचलनों का गुणनफल निकालेंगे जो कि हमको फॉर्मूले में चाहिए होगा, यानी dx into D Y निकालेंगे। तो हम आप, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि dx का हमारा भी कॉलम है यहाँ पे और dy का भी कॉलम है। dx के कॉलम को हम dy के कॉलम से मल्टीप्लाई करते जाएंगे और बहुत आसानी से हमको ये जो लास्ट स्टेप है dx into D Y प्राप्त हो जाएगा, यानी कि minus seven into minus eight fifty six, two into one two, five into two ten, और इस तरह से जब हम dx को dy से मल्टीप्लाई करते जाएंगे तो हमें मिलता जाएगा nine zero ten minus ten zero minus three fourteen.
अब चूँकि हमें समेशन dx dy चाहिए तो बहुत सावधानी से प्लस और माइनस के चिन्हों को ध्यान में रखते हुए हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो हमें summation dx dy equal to sixty ज्ञात हो जाएगा। अब हम यहाँ पे अपना फॉर्मूला यूज करते हैं, आर यानी correlation equal to summation dx dy upon under root summation dx square into summation dy square. हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमको समेशन dx dy 60 मिल गया है, समेशन dx square हमको 130 मिल गया है और समेशन dy square हमको 166 मिल गया है। इन पूरे जो ये जो नंबर है उनको हम इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा r equal to sixty upon under root one thirty into one sixty six. जब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो नेक्स्ट स्टेप में हो जाएगा 60 divided by under root twenty one point five eight zero, जो कि अगले स्टेप में हो जाएगा r equal to sixty upon one forty six point nine और जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा r equal to point four one. अब क्योंकि हमने जो तालिका समझी थी वहां पर हमने देखा था कि अगर जो सहसंबंध है वो 0.25 से अधिक और 0.75 से कम है तो वो मध्यम स्तर का धनात्मक सहसंबंध पाया जाएगा वहां पे। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि r जो है वो हमारा प्लस में आया है और ये 0.25 से 0.75 के बीच में आया है, तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि x और y पद मूल्य के बीच मध्यम डिग्री का धनात्मक सहसंबंध है। हमने जो बहुत सारे इसके पहले फॉर्मूले देखे थे, तीन फॉर्मूले हमने यहाँ पे देखे थे, तो हम चाहे तो दूसरे फॉर्मूले से भी हम इसे कैलकुलेट कर सकते हैं।
तो आपने देखा कि प्रत्यक्ष विधि से बहुत आसानी से कार्ल पियर्सन मेथड से हम CORRELATION कैलकुलेट कर लेते हैं और आंसर के आधार पर जब हम उस आंसर को टेबल से कैलकुलेट करते हैं तो हम बहुत आसानी से बता सकते हैं कि वो जो दो वेरिएशंस है उनमें संबंध CORRELATION कैसा है। अब ये तो रही प्रत्यक्ष विधि की बात, लेकिन हमने देखा कि अगर हमारा समांतर माध्य जो है वो पूर्णांक में नहीं आता है, पॉइंट्स में आता है, तो जो डेविएशन है उसकी कैलकुलेशन थोड़ी सी कठिन हो जाती है, विचलनों की जो गणना है वो कठिन हो जाती है और यहाँ पर हमको लघु रीति यानी कि शॉर्टकट मेथड का सहारा लेना पड़ता है। तो जब शॉर्टकट मेथड से हम CORRELATION कैलकुलेट करेंगे तो थोड़ी सी प्रक्रिया बस यहाँ पर चेंज होती है, बाकी हमारे जो टेबल थे वो एज it is रहेंगे। यहाँ पर सिर्फ डेविएशन में चेंजेस आएगा, यानी कि डायरेक्ट मेथड में हम जो डेविएशन है वो समांतर माध्य को रखकर निकालते थे, लेकिन शॉर्टकट मेथड में जब हम डेविएशन निकालेंगे तो हमारे एक्स और वाई सीरीज के जो नंबर हैं, पद मूल्य है, उनमें से किसी एक को हम एज्यूम मीन ले सकते हैं। कोशिश हमारी रहती है कि बीचों बीच का नंबर लिया जाए जिससे कैलकुलेशन आसान हो, लेकिन फिर भी हमारा प्रयास रहेगा कि जो बीच की जो संख्या है किसी भी एक को
एज्यूम मीन मान के हम कल्पित माध्य मान के उसके बाद फिर हम डेविएशन की कैलकुलेशन करेंगे और उसके आगे की पूरी पद्धति जैसे हम प्रत्यक्ष रीति में करते थे सेम टू सेम वैसे ही रहेगी। तो यहाँ हम चार तरह के फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे। ये आपकी सुविधा अनुसार आप, आपको जो फॉर्मूला ठीक लगे, याद करने में आसानी हो, उस फॉर्मूले का आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन फिर भी हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि किसी एक फॉर्मूले पे आप अपनी प्रैक्टिस बहुत अच्छी कर ले। तो आइए देखते हैं कि किन किन फॉर्मूले का प्रयोग हम यहाँ पर कर सकते हैं।
Karl Pearson correlation method shortcut रीति जब हम इसमें यूज कर, शॉर्टकट मेथड यानी लघु रीति जब हम इसमें यूज करते हैं तो उसमें पहला सूत्र यूज कर सकते हैं r equal to summation d x d y minus n bracket में x bar minus a x bracket close, फिर ब्रैकेट में y bar minus a y bracket close upon n standard deviation of x into standard deviation of y। दूसरा फॉर्मूला हम इसमें यूज कर सकते हैं r equal to summation d x d y minus n bracket में summation d x upon n bracket close, फिर into summation d y upon d n bracket close upon n under root summation d x square upon n minus bracket में summation d x upon n whole square bracket close into bracket में summation d y square upon n minus bracket summation d y upon n whole square. तीसरा सूत्र हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं r equal to summation d x d y minus summation d x into summation d y upon n whole upon under root bracket में summation d x square minus bracket में summation d x square upon n bracket close, फिर ब्रैकेट में summation d y square minus bracket में summation d y square upon n और ब्रैकेट क्लोज। चौथा फॉर्मूला हम यहाँ यूज कर सकते हैं r equal to n summation d x d y minus summation d x into summation d y upon under root n into summation d x square minus summation d d x whole square bracket close, फिर ब्रैकेट में n into summation d y square minus summation d y whole square. यहाँ r सहसंबंध गुणांक को प्रदर्शित करता है। समेशन dx x श्रेणी के कल्पित माध्य से निकाले गए विचलनों का योग होगा। समेशन dy y श्रेणी के कल्पित माध्य से निकाले गए विचलनों का योग होगा। Summation dx square x श्रेणी के कल्पित माध्य से उनके व्यक्तिगत मूल्यों का निकाले गए विचलनों का योग है। समेशन dy square y श्रेणी के कल्पित माध्य से उनके व्यक्तिगत मूल्यों का निकाले गए विचलनों का योग होगा। समेशन dx dy कल्पित माध्य से निकाले गए दोनों श्रेणियों के विचलनों के गुणनफल का योग होगा और n बराबर पदों की संख्या होगी।
तो आपने देखा कि कार्ल पियर्सन CORRELATION मेथड को जब हम शॉर्टकट मेथड से करते हैं तो वहां पे किन-किन फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं। आइए इन फॉर्मूले के आधार पर हम कुछ प्रश्नों को हल करते हैं।
कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक जब हम शॉर्टकट मेथड से कैलकुलेट करते हैं तो वहां पर हम ये जो x और y variable है उसके लिए उसी तरह के कॉलम का निर्माण करते हैं जैसे हमने डायरेक्ट मेथड में किया था। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि x variable के लिए भी तीन कॉलम, y variable के लिए तीन कॉलम और लास्ट जो कॉलम होगा वो dx dy के लिए होगा। तो यहाँ हम देखते हैं कि जो x variable है वो है 10, 12, 8, 15, 20, 25 और 40, जिसे हम सबसे पहले कॉलम में अंकित कर लेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पर विचलन, अ, कैलकुलेट करेंगे। तो विचलन कैलकुलेट करने के लिए हम ये जो हमारे पास श्रेणी दी गई है इसमें से ही किसी एक श्रेणी को हम यहाँ पर, अ, यहाँ निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने 20 जो है वो एज्यूम मीन माना गया है, क्योंकि हमने देखा था कि अगर, अ, जो समांतर माध्य है वो पूर्णांक में है तब तो हम प्रत्यक्ष रीति से बहुत आसानी से कार्ल पियर्सन CORRELATION, अ, प्रत्यक्ष मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन अगर पूर्णांक में नहीं आता समांतर माध्य तो वहां पर हमको ये शॉर्टकट मेथड अप्लाई करना पड़ता है। और जो सीरीज हमको दी गई है, जो पद मूल्य दिए गए हैं, उनमें से किसी एक को हम, अ, कल्पित माध्य यानी कि एज्यूम मीन मानकर हम उसकी कैलकुलेशन, डेविएशन की कैलकुलेशन करते हैं। तो यहाँ पर हमने x, अ, जो सीरीज है x variable की उसमें से 20 को हमने एज्यूम मीन ले लिया है। आप चाहे, अ, तो 15, 8, अ, किसी भी बीचों बीच का प्रयास करना है हमको कि बीचों बीच का कोई नंबर लेना है। तो यहाँ पर हमने 20 को, अ, एज्यूम मीन लिया है और उस 20 के आधार पर हम यहाँ पर, अ, कल्पित माध्य से विचलन यानी कि डेविएशन बाय एज्यूम मीन हम यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं। तो सेकंड कॉलम में हमको dx मिलता जाएगा, यानी कि यहाँ पर जब हम माइनस करते जाएंगे तो 10 माइनस 20 माइनस 10, 12 माइनस, अ, 20 माइनस 8 और इस तरह से जब हम माइनस करते जाएंगे तो हमको यहाँ minus twelve minus five zero plus five और प्लस ट्वेंटी मिल जाएगा। अब क्योंकि हमको यहाँ पर फॉर्मूले में समेशन dx की जरूरत भी पड़ेगी तो हम यहाँ पर इसका टोटल कर लेंगे और टोटल करते समय हम प्लस माइनस के चिन्हों का विशेष ध्यान रखेंगे। तो यहाँ हमारा summation dx equal to minus ten हमको ज्ञात हो जाएगा। थर्ड कॉलम में क्योंकि हमको विचलनों का वर्ग भी चाहिए तो थर्ड कॉलम में हम विचलन का वर्ग यानी कि dx square calculate कर लेंगे और इसका हम वर्ग निकालते चलेंगे। जैसे minus ten into minus ten hundred, eight, minus eight into minus eight sixty four और इस तरह जब हम इसका वर्ग निकालते जाएंगे तो ये हमें one forty four, twenty five,
ज़ीरो, ट्वेंटी फाइव और फोर हंड्रेड मिल जाएगा। अब क्योंकि फॉर्मूला में हमको समेशन डी एक्स स्क्वायर की भी ज़रूरत पड़ने वाली है तो हम यहाँ पर summation d x square calculate कर लेंगे, जो कि 758 आएगा। तो एक्स सीरीज़ में हमें जो फाइंड आउट करना था फॉर्मूले में पुट करने के लिए वो हमने कंप्लीट कर लिया। अब वैसे ही हम वाई वेरिएबल के लिए भी तीनों कॉलम कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले हम फोर्थ कॉलम में, यानी कि जो वाई श्रेणी का पहला कॉलम है, यहाँ पर हम वाई वाले जो वेरिएबल है उनको प्रश्न के अनुसार यहाँ पर हम लिख लेंगे, जो कि fifteen, ten, six, twenty six, sixteen, twelve और एट है। अब यहाँ पर भी हम एज्यूम मीन के बेस पे ही डेविएशन निकालेंगे, यानी कि कल्पित माध्य से हम विचलन की गणना करेंगे। तो यहाँ पर हम 12 को हमने यहाँ पर डेविएशन माना है, आप 16, 26 को भी ले सकते हैं। जब हमने 12 को एज्यूम मीन माना तो हम डेविएशन निकालने के लिए यहाँ पर 15 माइनस ट्वेल्व करेंगे, 3 मिलेगा। 10 माइनस ट्वेल्व करेंगे माइनस टू, सिक्स माइनस ट्वेल्व करेंगे माइनस सिक्स, और इसी प्रकार जब हम y के जो वेरिएबल्स हैं उनको एज्यूम मीन से माइनस करते जाएँगे तो हमें प्लस फोर्टीन, प्लस फोर, ज़ीरो और माइनस फोर ये हमको ज्ञात हो जाएगा। यहाँ पर क्योंकि हमको समेशन dy की भी ज़रूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि समेशन dy हमने कैलकुलेट कर लिया है नाइन। यहाँ पर कैलकुलेशन करते समय हमको प्लस और माइनस का विशेष ध्यान रखना है। अब क्योंकि हमको विचलनों, विचलन वर्गों का योग भी चाहिए यानी dx square भी चाहिए, तो हम यहाँ पर फटाफट इसका dx square calculate कर लेंगे। Three into three nine, two into two four, six into six thirty six और इसी तरह से fourteen into fourteen one ninety six, फिर सिक्सटीन, फिर जीरो और सिक्सटीन हमको कैलकुलेट हो जाएगा। जब हम इसका समेशन कैलकुलेट करेंगे तो summation d y square equal to two hundred seventy seven ये हमको ज्ञात हो जाएगा। लास्ट जो कॉलम है वहाँ पर हमको x और y श्रेणी के जो विचलन है उनका गुणनफल चाहिए, यानी कि हमको चाहिए dx into D Y. D x के कॉलम को हम dy column से मल्टीप्लाई करते जाएँगे तो हमें मिलेगा minus thirty, sixteen, seventy two, seventy, minus seventy, zero, zero और माइनस एटी। माइनस और प्लस के चिन्हों का विशेष ध्यान रखते हुए जब हम इसका समेशन करेंगे तो हमको मिलेगा summation d x d y equal to minus ninety two. यहाँ पर हम आ, अलग सूत्र का प्रयोग करेंगे, हालाँकि हमने इसके पहले जिन सूत्रों का प्रयोग किया था, चार सूत्र हैं हमारे पास, किसी भी सूत्र का प्रयोग करके हम यहाँ पर शॉर्टकट मेथड से CORRELATION निकाल सकते हैं कार्ल पियर्सन का, लेकिन यहाँ पर हम जिस सूत्र का प्रयोग कर रहे हैं, जिस फॉर्मूले का प्रयोग कर रहे हैं वो थर्ड फॉर्मूला है।
हालाँकि ये फॉर्मूला देखने में काफी बड़ा लगता है, लेकिन कैलकुलेशन में बहुत इजी है और याद करने में भी काफी इजी फॉर्मूला है ये। यहाँ पे हम देखते हैं कि r equal to summation d x d y minus summation d x into summation d y upon n upon under root summation d x square minus summation d x square upon n bracket close, फिर से ब्रैकेट करेंगे और summation d y square minus summation d y whole square upon n. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो summation d x d y है वो हमने minus ninety two find out कर लिया है, समेशन डी एक्स हमने माइनस टेन फाइंड आउट कर लिया है, समेशन डी वाई हमने यहाँ पे नाइन कैलकुलेट कर लिया है और एन टोटल नंबर अगर हम देखते हैं तो वो टोटल सेवन है। तो इस पूरे जो नंबर्स हैं इनको जब हम फॉर्मूले में पुट करेंगे तो हमें मिल जाएगा r equal to minus ninety two minus d x d y जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हम देखते हैं कि minus ten into nine upon seven under root whole upon under root bracket में हम सबसे पहले समेशन डी एक्स स्क्वायर की वैल्यू यानी सेवन फिफ्टी एट लिखेंगे माइनस समेशन डी एक्स की value minus ten square upon n जो है सेवन है वो लिखेंगे और ब्रैकेट बंद कर देंगे। फिर से हम नेक्स्ट ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हम देखते हैं कि समेशन डी वाई स्क्वायर जो है वो टू सेवेंटी सेवन है माइनस समेशन डी वाई जो है वो नाइन है तो nine square upon n seven. Step by step जब हम इसको कैलकुलेट करते जाएँगे तो ये हमें इस तरह से मिलता जाएगा r equal to minus ninety two minus minus ninety upon seven whole upon under root seven fifty eight minus hundred upon seven bracket close और फिर ब्रैकेट में हम two seventy seven minus eighty one upon seven करेंगे। यहाँ हम देखते हैं कि पहले हम माइनस नाइन्टी टू माइनस और माइनस नाइन्टी है तो वो माइनस नाइन्टी और ये जो माइनस है मिलके ये प्लस हो जाता है और नाइन्टी को जब हम सेवन से डिवाइड कर देते हैं तो हमको मिलता है ट्वेल्व पॉइंट एट सिक्स। तो इस तरह से ये माइनस नाइन्टी टू और प्लस ट्वेल्व पॉइंट एट सिक्स है जो कि अगले स्टेप में घट कर सेवेंटी नाइन पॉइंट वन फोर हो जाएगा। नीचे के जो नंबर्स हैं उनको भी हम कुछ इस तरह से हंड्रेड को सेवन से डिवाइड करके और एटी वन को सेवन से डिवाइड करके यहाँ पर हम इसे अंकित कर लेंगे। Seven fifty eight minus fourteen point two eight और two seventy seven minus eleven point five seven. Next step में हम देख रहे हैं कि minus seventy nine point one four upon under root seven forty three point seven two into two sixty five point four three ये हमको मिल गया है। जब इसकी कैलकुलेशन करेंगे नेक्स्ट स्टेप में तो हम देखते हैं कि r equal to minus seventy nine point one four.
Upon under root one lakh ninety seven thousand four hundred five point six ये हमको मिल गया है। और नेक्स्ट स्टेप में जब हम अंडर रूट कैलकुलेट कर लेंगे तो ये हमें मिलेगा minus seventy nine point one four upon four forty four point three zero. इसकी कैलकुलेशन के बाद ये लगभग हमें r equal to minus point one seven eight जो CORRELATION है वो हमें प्राप्त हो जाएगा। इसको देखने से हमको पता चल रहा है कि ये पॉइंट टू फाइव से भी कम है और दूसरा माइनस में ये आया है CORRELATION. तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि जो CORRELATION है यहाँ पर x और y के बीच वो निम्न श्रेणी का, निम्न डिग्री का एक ऋणात्मक सहसंबंध है। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि आयु जो है वो वर्गांतरों में दी गई है, साथ में परीक्षा में प्रविष्ट छात्रों की संख्या और उत्तीर्ण छात्रों की संख्या दी गई है। यहाँ पर हमें आयु और जो सफल विद्यार्थी उत्तीर्ण छात्र हैं उनके बीच हमें CORRELATION यहाँ पे ज्ञात करना है। अब क्योंकि आयु और परीक्षा में सफलता के बीच जो सहसंबंध गुणांक है हमको ज्ञात करना है, तो इसलिए हम जो बहुत सारे आयु वर्ग के कुल विद्यार्थी हैं उनमें से पहले जो सफल होने वाले विद्यार्थी हैं उनका प्रतिशत निकाल कर अलग कर लेंगे और उसके बाद ही हम आयु और परीक्षा में सफल विद्यार्थियों का जो प्रतिशत है उनके बीच CORRELATION हम यहाँ पर कार्ल पियर्सन मेथड से फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले जो सफल विद्यार्थियों का प्रतिशत है वो निकालने के लिए हम जो टेबल बनाएंगे, फर्स्ट टेबल, उसमें हम चार कॉलम बनाएंगे और पहले कॉलम में हम आयु जो प्रश्न में दिया गया है उसे अंकित करेंगे, यानी कि 18 to 19, 19 to 20, 20 to 21, 21 to 22, 21 to 23 और 23 टू 24। अब यहाँ पर परीक्षा में जो शामिल हुए हैं विद्यार्थी उनकी संख्या दी गई है 200, 300, 100, 50, 40 और 30। और जो परीक्षा में पास हुए हैं विद्यार्थी उनकी संख्या दी गई है 124, 180, 65, 34, 20 और 10। अब अगर हम प्रतिशत की बात करें कि कुल जो प्रविष्ट हुए थे उनमें सफल विद्यार्थियों का प्रतिशत क्या है, तो प्रतिशत निकालने के लिए हम परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या को 100 से गुणा करेंगे और कुल परीक्षार्थियों की संख्या से भाग देंगे। तो इस तरह से हमको सफल विद्यार्थियों का प्रतिशत मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सबसे पहले हम करते हैं 124 into hundred upon two hundred, sixty two, one eighty into hundred upon three hundred, sixty, sixty five into hundred upon hundred equal to sixty five. और इस तरह से जब हम परसेंटेज कैलकुलेट करते जाएंगे तो हमें 68, 50 और 33% जो है सफल विद्यार्थियों का प्रतिशत ज्ञात होता जाएगा। अब क्योंकि हमने आयु और परीक्षा में सफल विद्यार्थियों के बीच सहसंबंध गुणांक निकालने के लिए हम आयु को ये दो श्रेणियाँ हमको यहाँ पे देनी है तो हम आयु को एक्स श्रेणी और सफल विद्यार्थियों का जो प्रतिशत है उसको हम वाई श्रेणी मान लेंगे। तो यहाँ पर जो हमारा प्रश्न है ये चेंज हो जाएगा। अब हमारा जो प्रश्न बना उसमें हमको सिर्फ़ आयु को ध्यान में रखना है और जो सफल विद्यार्थियों का प्रतिशत है, हमने अभी जो कैलकुलेट किया है उसको हमको वाई श्रेणी मान के इसको कैलकुलेट करना है। क्योंकि हमको कार्ल पियर्सन CORRELATION ही यहाँ पे कैलकुलेट करना है तो जैसे हमने पहले जो कॉलम बनाए वैसे ही हमारे कॉलम बनेंगे, लेकिन यहाँ पे क्योंकि आयु समूह में दिया गया है, ग्रुप में दिया गया है, तो हमारा एक कॉलम एक्स्ट्रा यहाँ पे फ़र्स्ट में जुड़ जाएगा। सबसे पहले हम एक्स श्रेणी के लिए जब कैलकुलेशन करेंगे तो फ़र्स्ट कॉलम में हम आयु समूह को रखेंगे जो कि 18 to 19, 19 to 20, 20 to 21, 21 to 22, 22 to 23 और 23 टू 24 है। नंबर में अगर हम इसको काउंट करते हैं तो समूह जो है वो छह समूह है यहाँ पे, n equal to six है। अब क्योंकि हमको यहाँ पर इसकी मिड वैल्यू यानी कि x की ज़रूरत पड़ेगी तो इसके लिए हम इसकी मिड वैल्यू निकाल लेंगे L1 plus L two upon two करके, यानी 18 plus nineteen upon two, eighteen point five, nineteen plus twenty upon two, nineteen point five और इस तरह से जब हम L one L two को जोड़ के टू से डिवाइड करते जाएँगे तो हमें twenty point five, twenty one point five, twenty two point five, twenty three point five, ये जो x की वैल्यू है ये आ जाएगी। अब इसके आधार पर जब हम डेविएशन कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हम जो डेविएशन है वो एज्यूम मीन के बेस पे हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं। तो एज्यूम मीन जो है वो यहाँ पर हम ट्वेंटी ट्वेंटी पॉइंट फाइव को हमने एज्यूम मीन ले लिया है और एक्स सीरीज़ से हम इस एज्यूम मीन को माइनस करते जाएँगे तो हमें डी एक्स की वैल्यू प्राप्त होती जाएगी, यानी कि 18.5 माइनस twenty point five minus two, nineteen point five minus twenty point five minus one. इसी तरह से जब हम माइनस करते जाएँगे, x minus ए करते जाएँगे तो यहाँ पर हमको जो है ज़ीरो, वन, टू और थ्री प्राप्त होगा और जब हम इसका समेशन कैलकुलेट करेंगे तो summation d x equal to three हमको यहाँ पर ज्ञात हो जाएगा। अब क्योंकि हमको विचलनों का वर्ग चाहिए होता है तो हम यहाँ पर डी एक्स स्क्वायर कैलकुलेट कर लेंगे, यानी कि minus two into minus two four, minus one into minus one one, zero one four nine. तो यहाँ पर summation d x square equal to ninety हो जाएगा। अब ये तो हमने अभी तक आयु समूह का जो कैलकुलेशन थी वो हमने कर ली। अब हमको इसको कोरिलेट करना है सफल विद्यार्थियों के प्रतिशत के साथ। तो यहाँ जिसे हमने y माना था तो y जो है वो सफल विद्यार्थियों का प्रतिशत है, जो हमने प्रीवियस टेबल में कैलकुलेट किया था उसे हम यहाँ पर अंकित कर लेंगे। 62, 60, 65, 68, 50 और 33 यहाँ पर हम देख रहे हैं n equal to six है।
अब क्योंकि हम एज्यूम मीन से यहाँ पे डेविएशन कैलकुलेट करेंगे तो इसमें हम 65 को हमने यहाँ पर एज्यूम मीन ले लिया है और y series से जब हम इसको माइनस करते जाएँगे तो 62 minus sixty five minus three, sixty minus sixty five minus five और इस तरह से जब हम y को माइनस करते जाएँगे y series को एज्यूम मीन से तो हमें zero plus three minus fifteen minus thirty two मिल जाएगा, यानी कि summation d y equal to minus fifty two हमको प्राप्त हो जाएगा। अब क्योंकि हमें विचलन वर्गों का योग, हमको विचलनों का वर्ग भी चाहिए होता है, यानी dy तो हमने कैलकुलेट कर लिया, अब हमें dy square चाहिए तो हम इसको आसानी से कर सकते हैं, minus three into minus three nine, minus five into five twenty five, और इस तरह से जब हम इसका वर्ग कैलकुलेट करते जाएँगे तो हमें मिलेगा zero nine two hundred twenty five और वन थाउज़ेंड ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पर हम summation d y square calculate कर लेंगे। Summation d y square is equal to one thousand two hundred ninety two. अब क्योंकि हमें x और y श्रेणी की विचलनों का गुणनफल चाहिए, यानी कि हमें चाहिए dx into D Y, तो हम यहाँ पर dx column देख रहे हैं, dy column भी है हमारे पास, इन दोनों को हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें प्राप्त होता जाएगा plus six plus five zero three minus thirty minus ninety six. अब क्योंकि हमको फॉर्मूले के लिए समेशन dx dy भी चाहिए तो हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे, टोटल कर लेंगे इसका, प्लस और माइनस के चिन्हों को ध्यान में रखते हुए जब हम इसका टोटल करेंगे तो हमें summation dx dy equal to minus one hundred twelve प्राप्त हो जाएगा। यहाँ पर भी हम थर्ड फॉर्मूले का प्रयोग कर रहे हैं। एक विशेष बात यहाँ ध्यान रखने योग्य है कि जब विद्यार्थी इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप कोशिश करें कि किसी एक फॉर्मूले के आधार पर मैक्सिमम क्वेश्चन को आप ट्राई करें ताकि वो फॉर्मूला आपको अच्छे से याद हो जाए और उस फॉर्मूले के आधार पर आप प्रश्न, जो परीक्षा में जो प्रश्न है उसको बहुत आसानी से बना सकें। हर क्वेश्चन में अलग-अलग फॉर्मूले का प्रयोग करने से कहीं ना कहीं कंफ्यूजन की स्थिति भी बन सकती है, इसलिए एक ही फॉर्मूले से मैक्सिमम क्वेश्चन बनाने का प्रयास करें। यहाँ पर हम थर्ड फॉर्मूला फिर से अप्लाई करेंगे जो कि होगा r equal to summation d x d y minus summation d x into summation d y upon n whole upon under root summation d x square minus summation d x whole square upon n bracket close bracket start summation dy square minus summation dy whole square upon n bracket close. यहाँ पर हमने देखा कि हमें summation dx dy minus one hundred twelve प्राप्त हो गया है। समेशन dx जो है वो हमने यहाँ पर थ्री फाइंड आउट कर लिया है। समेशन dy हमने माइनस फिफ्टी टू फाइंड आउट कर लिया है। N जो है वो हमारा नंबर जो है वो सिक्स है, ये हमने देख लिया है। Dx square जो है समेशन dx square वो 19 है और समेशन dy square one thousand two hundred ninety two है। तो फॉर्मूले में पुट करने के लिए हमें जो नंबर चाहिए थे वो सब हमको मिल गए हैं। तो इस फॉर्मूले में अब हम इस नंबर को जो पुट करेंगे तो हम देखेंगे कि नेक्स्ट स्टेप में r equal to minus one hundred twelve minus three into minus fifty two upon six whole upon under root nineteen minus three square upon six bracket close bracket open one thousand two hundred ninety two minus bracket में लिखेंगे हम क्योंकि दोनों माइनस माइनस में इसलिए 52 को हम ब्रैकेट में लिखेंगे minus fifty two square upon six bracket close. Next step में हम देखते हैं जब हम आ, हल करेंगे इसको तो माइनस वन हंड्रेड ट्वेल्व और माइनस फिफ्टीन इंटू टू कर थ्री करेंगे तो minus one fifty six upon six होगा और नीचे का जो स्टेप है वहां पर हम स्क्वायर कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा under root nineteen minus three into three nine upon six, फिर ब्रैकेट क्लोज करेंगे और ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे one thousand two hundred ninety two minus minus fifty two into minus fifty two जब हम स्क्वायर इसका कैलकुलेट कर लेंगे तो हमें two thousand seven hundred four यहाँ पर ज्ञात हो जाएगा और अपॉन सिक्स वैसा ही रहेगा। अगले स्टेप में हम देखते हैं कि जब हम 156 डिवाइडेड बाय 6 करते हैं तो हमको वहाँ पे माइनस ट्वेंटी सिक्स प्राप्त होता है, तो ये हो जाएगा माइनस वन हंड्रेड ट्वेल्व minus, और क्योंकि ये भी माइनस में है तो हम उसको ब्रैकेट में कर देंगे minus twenty six upon under root nineteen minus one point five bracket close bracket open one thousand two hundred ninety two minus four hundred fifty point six seven. इसको कैलकुलेट जब हम करेंगे पूरे को तो हम देखते हैं कि हमको मिलेगा r equal to minus eighty six upon under root seventeen point five into eight hundred forty one point three three. Next step में ये कैलकुलेशन के बाद हो जाएगा minus eighty six upon under root one upon under root fourteen thousand seven twenty three point two eight. Next step में हो जाएगा माइनस एटी सिक्स अपॉन, जब हम अंडर रूट कैलकुलेट कर लेंगे तो ये हो जाएगा one twenty one point three seven और जब हम इनको सॉल्व करेंगे तो आर जो है वो हमें माइनस पॉइंट सेवन जीरो नाइन के लगभग हमें ये ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पर जब हम टेबल का अवलोकन करेंगे तो जैसे कि हमने टेबल में देखा था, यहाँ हमको ये ज्ञात हो जाएगा क्योंकि हमारा जो आंसर है वो आंसर हमें ऋणात्मक मिला है और दूसरी बात जो हमें CORRELATION मिला है वो पॉइंट सेवन जीरो नाइन मिला है, जो कि यहाँ पर हम देखते हैं कि पॉइंट सेवन जीरो नाइन जो है वो पॉइंट सेवन फाइव और प्लस वन के बीच का है। तो यहाँ पर point seven minus point seven five और माइनस वन के बीच का है। तो इस टेबल के आधार पर हम कह सकते हैं कि यहाँ पर उच्चतम स्तर का ऋणात्मक सहसंबंध पाया जाएगा।
तो आपने देखा कि कार्ल पियर्सन मेथड से किस प्रकार हम CORRELATION के कैलकुलेशन बहुत आसानी से कर लेते हैं। इस पद्धति के बारे में हमने देखा कि इसके अपने कुछ गुण हैं, कुछ विशेषताएं हैं, लेकिन साथ-साथ में इसके कुछ दोष भी हैं। तो आइए देखते हैं कि कार्ल पियर्सन CORRELATION मेथड से कैलकुलेशन में कौन-कौन से गुण और कौन-कौन से दोष देखने को मिलते हैं। अगर हम गुणों की बात करें तो हमने देखा कि कैलकुलेशन के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए क्योंकि यहाँ पर हम सिर्फ माप या सिर्फ दिशा का हमने अध्ययन नहीं किया, हमने देखा कि वास्तव में गणितीय दृष्टिकोण से संख्यात्मक रूप में जो CORRELATION है वो कितना हमको प्राप्त होता है। या इसके बारे में हमने ये भी देखा है कि केवल सहसंबंध नहीं बताता है, ये बताता है कि धनात्मक सहसंबंध है या ऋणात्मक। धनात्मक भी है तो कितना, किस स्थिति तक, किस स्तर तक, और ऋणात्मक है तो किस स्तर तक। तो कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि गणितीय दृष्टिकोण से ये काफी महत्वपूर्ण है। अब हम इसके दोष की बात करें तो हम देखते हैं कि थोड़ा सा आ, समय ज़्यादा लगता है, क्योंकि कॉलम सात कॉलम बनते हैं और काफ़ी लंबी चौड़ी कैलकुलेशन होती है, और उसके बाद हम ये कह सकते हैं कि फॉर्मूले भी काफ़ी बड़े हैं, तो थोड़ा सा इसमें समय ज़्यादा लगता है। दूसरा हम दोष कहें तो कई बार बहुत ज़्यादा फॉर्मूला दे देने से कैलकुलेशन जो होती है वो कंफ्यूजिंग हो जाती है। एक फॉर्मूले को याद रखने या दो फॉर्मूलों को मिक्स कर देने में कई बार यहाँ पे कैलकुलेशन करते समय अगर हम विद्यार्थियों के दृष्टिकोण से देखें तो थोड़ा सा यहाँ पे परेशानी हो सकती है। ओवरऑल क्योंकि माना ही गया है कि कार्ल पियर्सन का जो मेथड है CORRELATION कैलकुलेशन के लिए सर्वोत्तम है, काफ़ी अच्छा है, तो अपने अपने कुछ गुण दोष हैं, है इसके अंतर्गत। अब जो गणितीय विधि का सेकंड जो मेथड है CORRELATION कैलकुलेट करने का, जिसे हम कहते हैं स्पीयरमैन अंतरकोटि सहसंबंध, उसके बारे में हम जानेंगे। स्पीयरमैन अंतरकोटि सहसंबंध की हम यहाँ पर बात करते हैं तो हम देखते हैं कि स्पीयरमैन जो थे वो इंग्लैंड के एक सुप्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे और सन 1904 में इन्होंने इस पद्धति का प्रतिपादन किया। व्यक्तिगत जो श्रेणी है, यहाँ पर चरों की जो व्यक्तिगत श्रेणियों को हम देखते हैं उनमें जो CORRELATION है उसको कैलकुलेट करने के लिए इन्होंने कुछ सूत्र, कुछ विधियों के आधार पर इसकी कैलकुलेशन का प्रतिपादन इन्होंने किया। क्योंकि ये पूरा मेथड क्रमों पर आधारित है, इसलिए इसे स्पीयरमैन अंतर कोटि सहसंबंध विधि भी कहते हैं, स्पीयरमैन अंतर क्रम सहसंबंध या क्रम अंतर सहसंबंध विधि भी हम यहाँ पर कहते हैं। क्योंकि ये क्रमों पर आधारित है, स्टेप्स पर आधारित है और जो पूरी प्रक्रिया होगी कैलकुलेशन की वो पूरी रैंक पे बेस्ड होगी। तो देखते हैं कि किस तरह से हम इसका निर्माण करेंगे, किन किन रीतियों को ध्यान में रखते हुए। रीतियों की जब हम बात करते हैं तो इसके जो पहली रीति है वहां पर वो तब हम प्रयोग करते हैं जब श्रेणी में व्यक्तिगत पद मूल्य के क्रम दिए गए हों। और जो दूसरा जो तरीका होगा बनाने का वो हम तब यूज करेंगे जब यहाँ पर श्रेणी में व्यक्तिगत पद मूल्यों के क्रम या रैंक न दिए गए हों।
तो देखते हैं कि पहले, पहला जो स्टेप है, पहला मेथड है, वहाँ पर हम कैसे कैलकुलेशन करेंगे। पहला जो मेथड है, जहाँ पर हम देखेंगे कि जो दो समंक श्रेणी है, वहाँ पर पद मूल्यों के बीच जो क्रम है, वहाँ पर सबसे पहले उनका अंतर ज्ञात किया जाता है। जैसे हम यहाँ पर देखते हैं एक एग्जाम्पल के तौर पर कि जो ये दो श्रेणियाँ यहाँ पर दी गई है, इन दोनों के बीच में हम अंतर को ज्ञात कर लेंगे और वो जो अंतर आएगा हम उसको डी से प्रेजेंट करेंगे। डी हमने यहाँ पर निकाल लिया। उसके बाद क्योंकि हमको यहाँ पर वर्गों की जरूरत पड़ेगी, ये जो हमने डी फाइंड आउट किया इसके वर्ग की जरूरत पड़ेगी, तो नेक्स्ट स्टेप में हम डी स्क्वायर निकाल लेंगे, यानी इस सीरीज में जितने नंबर हैं उन सबके स्क्वायर निकालेंगे। और उसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पर एक फॉर्मूला यूज करेंगे, समेशन हम इसका कैलकुलेट कर लेंगे डी स्क्वायर का, और उसके बाद हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे जो होगा आर इक्वल टू, क्योंकि हम यहाँ पे स्पीयरमैन CORRELATION कैलकुलेट कर रहे हैं तो हम यहाँ पर लिखेंगे आर और S equal to one minus six summation D square upon N bracket में एन स्क्वायर माइनस वन। इस फॉर्मूले के आधार पर हम बहुत आसानी से स्पीयरमैन कोटि सहसंबंध द्वारा सहसंबंध के कैलकुलेशन कर सकते हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
स्पीयरमैन कोटि अंतर सहसंबंध गुणांक की कैलकुलेशन जब हम पहली स्थिति में करते हैं, यानी कि उस दशा में जब समंक श्रेणी में व्यक्तिगत पद मूल्य के क्रम दिए गए हों, तो उसकी कैलकुलेशन कुछ इस प्रकार होगी। जैसा कि यहाँ प्रश्न में दिया गया है, विद्यार्थियों के नाम दिए गए हैं और प्रशिक्षण के पहले और बाद का क्रम दिया गया है। यहाँ पर हम पाँच कॉलम के एक टेबल का निर्माण करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम विद्यार्थियों को अंकित करेंगे, विद्यार्थियों के बारे में जो संकेत दिए गए हैं उनको हम अंकित करेंगे। दूसरे कॉलम में हम यहाँ पर प्रशिक्षण के पूर्व का क्रम है उसे हम रैंक वन यानी कि आर वन मानेंगे और तीसरे कॉलम में हम प्रशिक्षण के बाद का क्रम यानी are to लेंगे। चौथे कॉलम में हम इन दोनों क्रमों का अंतर यानी कि R one minus R two equal to D ज्ञात करके लिखेंगे और पाँचवें कॉलम में हम इन अंतरों का, इनमें जो हमने अंतर निकाला है यानी कि डी हमने जो कैलकुलेट किया है उसका वर्ग यानी कि डी स्क्वायर हम यहाँ पर लिखेंगे। तो सबसे पहले हम फर्स्ट कॉलम में विद्यार्थियों को अंकित कर लेंगे A B C D E F G H और आई, और अगले कॉलम में हम आर वन यानी कि प्रशिक्षण से पहले के क्रम को लिखेंगे one six three nine five two seven ten eight and four. अगले कॉलम में हम are to को लिख लेंगे यानी प्रशिक्षण के बाद के क्रम six eight three seven two one five nine four और टेन। चौथे कॉलम में हम यहाँ पर देख रहे हैं कि R one minus R two equal to D हमको यहाँ पर लिखना है, तो यहाँ पर हम आर वन को are to से माइनस करते जाएँगे, लेकिन यहाँ पर हमको विशेष ध्यान रखना है कि प्लस का चिन्ह आ रहा है या माइनस का। जैसे one minus six minus five, six minus eight minus two, three minus three zero,
nine minus seven plus two, five minus two plus three, two minus one plus one, seven minus five plus two, ten minus nine plus one, eight minus four plus four, four minus ten minus six. अब नेक्स्ट जो लास्ट कॉलम है वहां पर हम डी स्क्वायर कैलकुलेट कर लेंगे। डी हमने कैलकुलेट कर लिया है, डी स्क्वायर हम बहुत आसानी से यहाँ पर कैलकुलेट करके लिखते जाएंगे। Minus five into minus five twenty five, minus two into minus two four, फिर zero, four, nine, one, four, one, sixteen और थर्टी सिक्स, ये हमें ज्ञात हो जाएगा। और लास्ट में हम यहाँ पर देखते हैं कि हमें फॉर्मूले के लिए चाहिए समेशन डी स्क्वायर और एन। तो यहाँ पर एन मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हम देख रहे हैं कि टेन है और समेशन डी स्क्वायर हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर ली जो कि हंड्रेड आया। अब यहाँ पर हम फॉर्मूला यूज करेंगे r equal to one minus six summation d square upon n bracket n square minus one. तो यहाँ क्योंकि हम देख रहे हैं कि n हमें टेन मिल गया है और समेशन डी स्क्वायर जो है वो हंड्रेड है, तो इस वैल्यू को हम इस फॉर्मूले में पुट करेंगे तो हमें मिल जाएगा one minus six into hundred upon ten bracket में टेन स्क्वायर माइनस वन। इसकी कैलकुलेशन के बाद हमें ये मिलेगा one minus six hundred upon hundred into ninety nine, जो कि हो जाएगा one minus point six zero six, और ये जो आंसर हमको मिलेगा यहाँ पे आएगा ये पॉइंट थ्री नाइन फोर।
तो आपने देखा कि जब रैंक दिए हुए हों सीरीज में तो हम कितने आसानी से स्पीयरमैन कोटि सहसंबंध के द्वारा इसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं correlation की। लेकिन अगर ये रैंक ना दिए गए हों तो हम कौन सा मेथड अप्लाई करेंगे? उस कंडीशन में हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो पद मूल्यों में श्रेणियां तो दी नहीं है, रैंक तो दिए नहीं है, तो यहाँ पर हम x और y के पदों को रैंक दे देंगे। कैसे देंगे रैंक? यहाँ पर हम जो सबसे बड़ी जो वैल्यू है उसको फर्स्ट, उसके बाद वाली वैल्यू को सेकंड, उसके बाद वाली वैल्यू को थर्ड। जैसे हम यहाँ पे देख रहे हैं कि चार पांच यहाँ पर जो पद मूल्य दिए गए हैं, इसमें जो सबसे बड़ी वैल्यू है उसको हमने फर्स्ट यानी वन लिख दिया उसके सामने, उससे छोटी वैल्यू को सेकंड यानी उसके सामने टू लिख देंगे, उससे छोटी वैल्यू को थर्ड थ्री लिख देंगे, उससे छोटी वैल्यू को फोर्थ। इस तरह से हम इसकी रैंकिंग कर लेंगे। बस ये डिफरेंस है यहाँ पर। यहाँ पर हमने इसकी रैंकिंग कर ली और इसके बाद फिर हम यहाँ पर x और y के जो पद हैं उनको घटाकर हम d calculate कर लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में डी स्क्वायर कैलकुलेट कर लेंगे और समेशन निकाल कर हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। फॉर्मूला क्या होगा यहाँ पर, r equal to summation d square upon n और ब्रैकेट में एन स्क्वायर माइनस वन। तो फॉर्मूले में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन यहाँ पर नहीं हुआ है। तो आइए एक उदाहरण के द्वारा इस मेथड को और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
स्पीयरमैन अंतरकोटि सहसंबंध विधि के द्वारा जब हम सेकंड दशा में कैलकुलेशन करेंगे, यानी कि जब समंक श्रेणी में पद मूल्य के क्रम नहीं दिए गए हों तो उस कंडीशन में हम अंतर सहसंबंध के गुणांक की गणना कैसे करेंगे? यहाँ पर क्योंकि हमने देखा कि यहाँ हमको श्रेणी जो दी गई है उसका रैंक हमको प्रदान करना है तो सबसे पहले जो क्वेश्चन हमारे सामने है उसके लिए हम एक टेबल का निर्माण कर लेंगे और यहाँ पर हम छह कॉलम का एक टेबल बना लेंगे, जिसमें सबसे पहले कॉलम में हम x की श्रेणियों को लिखते जाएँगे और उसके बाद हम x की श्रेणी को सेकंड कॉलम में हम x की श्रेणी को क्रम देंगे, जिसे हम R1 से प्रदर्शित करेंगे। तो जब हम x की श्रेणी को क्रम देंगे तो हम यहाँ पे देखते हैं जो x की पूरी श्रेणी में सबसे बड़ा नंबर जो है वो है 95 तो 95 को हमने फ़र्स्ट नंबर दिया यानी कि इसको वन लिखेंगे। 95 के बाद जो है वो है 88 तो इसको सेकंड रैंक मिला है मतलब इसको हम टू लिखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि 81 है तो उसे हम थर्ड यानी कि उसके आगे हम थ्री लिखेंगे। और उसके बाद हम देखते हैं कि 80 जो है उसको फोर्थ वो फोर्थ है, और उसके बाद 75 फिफ्थ हो जाएगा, और उसके बाद 76 हो जाएगा, और 60 जो है वो सेवेंथ रैंक मिलेगा, और 50 जो है उसको एट्थ रैंक मिलेगा। तो इस तरह से हमने एक्स श्रेणी की पूरी रैंकिंग कर ली है। अब इसी तरह से हम वाई श्रेणी को लिख लेंगे। तो वाई श्रेणी हमने यहाँ पर लिख ली 120, 134, 150, 115, 110, 140, 142 और 100। अब यहाँ पर हम इसकी भी रैंकिंग कर लेंगे, जैसे हमने R1 में रैंकिंग की है वैसे हम इसको रैंकिंग करके R2 नाम दे देंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इस पूरी सीरीज़ में जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 150, जिसको हमने फ़र्स्ट रैंक दे दिया, यानी कि 1। उसके बाद है 142, ये सेकंड हो गया, यानी 2 लिख दिया इसके सामने हमने सेकंड रैंक दे दिया। और उसके बाद है 140 थर्ड, और उसके बाद हम यहाँ पर देख रहे हैं 134 जो है वो फोर्थ आएगा, 125 fifth, 115 six, 110 seventh और 100 जो है वो एट्थ। तो इस तरह से हमने इस पूरी आठों जो यहाँ पर पद थे उनको हमने रैंकिंग दे दी। और इसके बाद हम हमारा वही स्टेप रहेगा जो इसके पहले वाले मेथड्स में था, यानी कि हम R1 को R2 से माइनस करेंगे। तो जब हम R1 को R2 से माइनस करेंगे तो हम D ज्ञात कर लेंगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 5 minus five zero, two minus four minus two, one minus one zero, six minus six zero, seven minus seven zero, four minus three plus one, three minus two plus one, eight minus eight zero. ये हमने ज्ञात कर लिया। अब क्योंकि d हमने ज्ञात कर लिया है तो हम d square ज्ञात करेंगे। अब डी स्क्वायर जब हम ज्ञात करेंगे तो इसको हम स्क्वायर करते जाएँगे, जिसमें पहले ज़ीरो है तो वो ज़ीरो ही रहेगा। Minus two into minus two four और उसके बाद पूरे तीन स्टेप जो है वो ज़ीरो रहेंगे। और नेक्स्ट फिर हम देखते हैं कि वन और वन हमें यहाँ पे ज्ञात होगा। जब हम इसका समेशन कैलकुलेट करेंगे तो हमको summation D square equal to six मिल जाएगा। अब हमें क्योंकि एन भी मिल गया है एट और समेशन डी स्क्वायर सिक्स मिल गया है तो हम इसके फॉर्मूले में इसे हम रखेंगे। R equal to one minus six summation D square upon N bracket में एन स्क्वायर माइनस वन। जब हम इन वैल्यूज़ को फॉर्मूले में पुट करेंगे तो ये हो जाएगा r equal to one minus six into six upon eight bracket में eight square minus one one minus thirty six upon eight into sixty three one minus thirty six upon five hundred four one minus point zero seven. अब इसकी कैलकुलेशन के बाद हम देखते हैं कि r equal to point nine three के लगभग यहाँ पर सहसंबंध आ रहा है। टेबल से अगर हम इसको कंपेयर करें तो हम देखते हैं कि x और y के बीच उच्च कोटि का सहसंबंध यहाँ पर पाया गया है।
तो आपने देखा कि दोनों ही परिस्थितियों में जब क्रम दिए हों और जब क्रम ना दिए हों तो किस तरह से हम बहुत आसानी से स्पीयरमैन अंतरकोटि सहसंबंध की कैलकुलेशन करते हैं। इस पूरे अध्याय में हमने देखा कि किस तरह से हम दो वेरिएबल्स में जो संबंध है आसानी से उसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। अगर टेबल को हम बहुत अच्छे से समझ लेते हैं तो हम बहुत आसानी से दो वेरिएबल्स के बीच क्या सहसंबंध है, कितना है, किस स्तर का है, उच्चतम है, निम्नतम है या मध्यम है, सब स्तरों को हम बहुत अच्छे से इनकी कैलकुलेशन कर सकते हैं। कई बार इनकी ज़रूरत हमको इसलिए भी महसूस होती है कि जब हम, जैसे कि अभी तक हम स्टेप बाय स्टेप अध्ययन करते जा रहे हैं, हमने मांग और पूर्ति के बारे में देखा, बाजार के बारे में देखा, तो कहीं ना कहीं सारे चैप्टर्स के जो टॉपिक है वो एक दूसरे से बहुत अच्छे से कोरिलेट हैं। हमने मांग और पूर्ति के बारे में पढ़ी, फिर हमने पूर्ति और कीमत के बारे में पढ़ी। अब हम देख रहे हैं कि वास्तव में बाजार के जितने तत्व हैं वो कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे से सहसंबंधित हैं। तो यहाँ तक हमने देखा कि बाजार के इन विभिन्न तत्वों का अध्ययन करने के बाद अब हम इन तत्वों को कोरिलेट कैसे करें।